अभी फ़िलहाल क्रिसमस डे आ रही है। क्रिसमस डे स्पेशल हम लोग बनाए हैं ब्रेड की केक। कभी कभी क्या होता है, जो ब्रेड रहती है ना, लास्ट का जो बचा हुआ रहता है ना, हम लोग फेंक देते हैं। तो अभी उसे फेंकना नहीं है, उसी ब्रेड से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही कलरफुल केक बनाना है। तो चलिए हम लोग बनाते हैं ब्रेड से केक। ब्रेड की केक बनाने के लिए ये मैं सूखा वाली ब्रेड ली हूँ। आप चाहे तो गीला ब्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन सूखा जो ब्रेड है ना, उससे बहुत अच्छी तरह से बनती है। तो ब्रेड से हम लोग क्या करेंगे, पहले पाउडर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, पाउडर तैयार करने के लिए एक मिक्सी की बर्तन ले। मिक्सी की बर्तन में कम से कम पाँच से छः ब्रेड जो है ना वो डाले और इनकी पाउडर तैयार कर ले। ये देखिए, इस तरह से पाउडर तैयार करना है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही कम से कम एक छोटे प्लेट के करीब चीनी डालें। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, मतलब आपको जितना ज़्यादा मीठा पसंद है उसके हिसाब से आप चीनी ले सकते हैं, क्योंकि ब्रेड में भी चीनी रहती है, मतलब हल्का सा चीनी रहती है, मीठा रहता है ब्रेड। तो थोड़ा कम ही चीनी ले और चीनी को डाले। ये देखिए इस तरह से, मतलब जो हम लोग ब्रेड के पाउडर तैयार किए हैं उसी में चीनी डाले और इसकी भी पाउडर तैयार कर ले। ये देखिए इस तरह से पाउडर बनाना है। हमारे जो पाउडर है ब्रेड और चीनी की, वो अच्छी तरह से बन गई है। उसके बाद में क्या करना है, एक बर्तन ले, एक बड़ा बर्तन ले, इसमें ही हम लोग बैटर तैयार करेंगे। बड़े बर्तन के ऊपर में छलनी रखे, जो हम लोग आटा छालते हैं ना वो छलनी रखे, और छलनी के ऊपर में जो हम लोग तैयार किए हैं पाउडर, वो पाउडर को डाले और इन्हें अच्छी तरह से छान ले। ये छानना बहुत ज़रूरी है। आप जब भी केक बना रहे हैं तो आप छान कर ही बनाएं, तभी आपकी जो केक है ना वो अच्छी बनेगी। उसके बाद में हम लोग इसमें ही मैदा लिए हैं हाफ प्लेट के करीब, इसमें ही खाने का सोडा है, इसमें ही थोड़ा सा नमक है चुटकी भर, ये सब डाले और इन्हें भी अच्छी तरह से छान ले। ये देखिए हमारी जो बैटर है, मतलब कि बैटर नहीं बोल सकते, पाउडर बोल सकते हैं, हम सभी पाउडर को जो है ना वो अच्छी तरह से छान लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये पाउडर जो है वो तैयार हो गई है। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करना है। देखिए इस तरह से चम्मच की सहायता से मिक्स कर ले और इसमें ही पानी डाले। पानी कितना डाले, पानी की क्वांटिटी भी जो हम लोग केक बनाते हैं उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। जितना आपने मैदा लिए हैं ना उतना ही पानी डाले, मतलब कि हम हाफ प्लेट के करीब मैदा लिए हैं तो आप उतना ही पानी डालें। अगर आपको थोड़ा सा और लगता है कि बैटर हमारी जो सूखा है तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा और पानी ले सकते हैं, लेकिन नॉर्मली उतना ही पानी लेना है। पानी डालें और इन्हें एक ही डायरेक्शन में अच्छी तरह से फेंट ले। देखिए इस तरह से पहले मिक्स करें और फिर बाद में इन्हें अच्छी तरह से फेंटना है। इन्हें कम से कम 10 से 15 मिनट एक ही डायरेक्शन में ये देखिए इस तरह से फेंट ले, तभी आपके जो ब्रेड सॉरी केक है वो अच्छी तरह से बनेंगी। ये फेंटना बहुत ज़रूरी है। देखिए हमारी जो बैटर है कितनी अच्छी तरह से तैयार हुई है, कितना स्मूथ बना है। आप इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाल सकते हैं। मैं विदाउट ऑयल की ये जो बैटर है ना वो बनाई हूँ। थोड़ा सा ऑयल अगर आप डालना चाहते हैं तो कम से कम एक टेबल स्पून के करीब ऑयल डालें और फिर से अच्छी तरह से पाँच मिनट फेंट लें। हमारी जो बैटर है वो तैयार हो गई है विदाउट ऑयल की। उसके बाद में क्या करना है, एक केक टिन ले। केक टिन तो मेरे पास में नहीं थी, तो हम लोग क्या किए हैं, एक हमारे घर पे वो टिफ़िन डब्बा जो रहता है ना उससे ही हम लोग केक बनाएंगे। तो टिफ़िन डब्बा में क्या करें, दो बूंद के करीब तेल डालें और तेल को अच्छी तरह से टिफ़िन के अंदर फैला ले। देखिए इस तरह से फैलाना है। उसके बाद में क्या करना है, हमको इसको पकाना है। तो पकाने के लिए हमारे पास में तो ओवन भी नहीं है, तो हम लोग क्या किए हैं, ये एक कुकर लिए हैं, कुकर में ही हम लोग अवन बनाएंगे और इसमें ही पकाएंगे। तो उसके लिए क्या करें, ये रेती लिए हैं हम लोग ने। अगर आपको रेती नहीं मिल रही है या फिर आपके पास में रेती अवेलेबल नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें ही नमक रेती है ना, तो नमक डाल सकते हैं। देखिए इस तरह से रेती या नमक कुकर में अच्छी तरह से फैला ले। ये देखिए मैं फैला ली हूँ। उसके बाद में क्या करना है, हमको इसको गर्म करना है। गर्म करने के लिए इनको ढककर अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तो ढकते वक्त इसका जो ढक्कन है ना, उसमें से सीटी और रबड़ को निकाल ले और इनकी ढक्कन लगाकर इन्हें अच्छी तरह से गर्म होने दे, हीट प्री हीट होने दे। जैसे हम लोग अवन को कैसे प्री हीट करते हैं तो उस तरह से प्री हीट होने दे। उसके बाद में क्या करना है, हमारी जो बैटर है वो तैयार हो गई है। हम लोग टिफ़िन डब्बा में तेल भी लगा लिए थे, तो ये जो बैटर है ना, ये बैटर को टिफ़िन डब्बा में डालें, तेल लगाई हुई टिफ़िन डब्बा में, और इसको अच्छी तरह से प्रेस कर ले ताकि ये जो बैटर के अंदर है ना वो एयर बबल्स नहीं होना चाहिए। उसलिए क्या, इसलिए क्या करना है, इनको अच्छी तरह से प्रेस करना है। देखिए इस तरह से प्रेस कर ले। उसके बाद में हमारी जो बैटर है वो तैयार हो गई है। अब इन्हें सिर्फ पकाना है। तो हमारी जो छोटा अवन है, होममेड अवन, वो क्या हो गई है, प्री हीट हो गई है, मतलब कि अच्छी तरह से कुकर जो है हमारी गर्म हो गई है, रेत भी अच्छी तरह से गर्म हो गई है। देखिए इस तरह से गर्म कर ले। उसके बाद में क्या करना है, इसके अंदर में हम लोग एक छोटा सा प्लेट रखेंगे। देखिए इस तरह से प्लेट रखें, इसके ऊपर में एक स्टैंड रखें। हम लोगों को जो टिफ़िन है ना उसको रख रहे हैं, इसलिए रखने के लिए ये सब प्रोसीजर कर रहे हैं। आप चाहे तो डायरेक्ट भी रख सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट रखने से क्या होता है, ये इतनी अच्छी तरह से पकती नहीं। इस तरह से रखने से इसमें जो एयर है वो अच्छी तरह से मिलती है और अच्छी तरह से पकती है। तो आप इस तरह से ही रखें। स्टैंड के ऊपर में हम लोग जो बैटर बनाए ना, बैटर वाले टिफ़िन डब्बा को रखें, देखिए इस तरह से, और इन्हें ढक कर बिना सीटी और रबड़ के ढक कर क्या करना है, कम से कम 20 से 25 मिनट पकाना है। पहले 5 मिनट जो है ना वो हाई गैस में पकाना है और बाकी के जो 25 मिनट है वो लो मीडियम गैस में पकाना है। तो इस तरह से पका ले। 25 मिनट हो गया है। 25 मिनट के बाद में आप चेक कर सकते हैं आपकी जो केक है वो पका है या नहीं। उसके लिए क्या करें, एक चाकू को ले और चाकू को बीच में, केक के बीच में जो है ना वो डालकर देखें। अगर आपकी चाकू जो है ना वो एकदम क्लीन आ रहा है, मतलब कि आपकी जो केक है वो बन गई है, गैस बंद कर दे और इन्हें निकाल ले। आराम से निकाले क्योंकि ये बहुत गर्म है, तो आप चिमटा की सहायता से इन्हें निकाल ले। ये देखिए हम लोग केक को जो है ना वो निकाल लिए हैं। उसके बाद में इन्हें 5 मिनट ठंडा होने दे। अगर आप गरम गरम निकालोगे तो आपकी जो केक है वो टूट जाएगी, मतलब बहुत ही जल्दी टूटती है, तो ये टूट जाएगी। इसलिए क्या करें, केक को हल्का सा ठंडा होने दे। हमारी जो केक है वो हल्का ठंडा हो गया है। उसके बाद में क्या करें, चाकू की सहायता से इनके जो आजू बाजू को पोर्शन है ना उन्हें निकाल ले और एक प्लेट ले, प्लेट को टिफिन डब्बा के ऊपर में रखे और इन्हें इस तरह से पलटा ले। पलटाने के बाद में क्या करना है, ऊपर से इनको प्रेस करना है थोड़ा सा, ताकि हमारी जो केक है वो आसानी से निकल जाए, इसलिए प्रेस कर ले। और आप टिफिन डब्बा को निकाल कर देख सकते हैं आपकी जो केक है कितना सुंदर बना है। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना सही है। तो इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से, और हम लोग कुछ भी यूज़ नहीं किए हैं, मतलब कि कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डाले हैं, सिर्फ ब्रेड से ये केक को बनाए हैं। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही हेल्दी केक बनाए, खाए।